बच्चों, आज कक्षा छः की Sanskrit की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग जो पिछला पाठ हम लोगों ने शुरू किया था, चतुर्थ पाठः विद्यालय, ये पाठ हम लोगों ने शुरू किया था और इसमें हम लोगों ने विद्यालय से संबंधित बहुत सारी बातों को, उनके उस पर आधारित वाक्यों को हम लोगों ने पढ़ा था, उसका अर्थ समझा था और उसमें आए हुए शब्दों का एक वचन, द्विवचन और बहुवचन भी हम लोगों ने समझा था और उसे जाना था। तो आज हम लोग उसी पाठ का शेष भाग पढ़ेंगे और कल जिन शब्दों को हम लोगों ने इसमें देखा था उसमें छात्राः यानी कि बहुवचन और उसमें एक वचन में क्या होता है छात्रः, द्विवचन में छात्रौ और बहुवचन में छात्रा। इसी तरह से शिक्षकः, शिक्षकः शब्द यहाँ पर आया था और वह शिक्षकाः शब्द था जो बहुवचन का था और उसका एक वचन होता है शिक्षकः और द्विवचन होता है शिक्षकौ और बहुवचन होता है शिक्षकाः। और स्त्रीलिंग में उसी का रूप हम लोगों ने देखा था शिक्षिका। शिक्षिकाः जो है वो बहुवचन है और एक वचन में शिक्षिका कहते हैं और द्विवचन में शिक्षकौ और शिक्षके और बहुवचन में शिक्षिकाः। तो ये एक वचन, द्विवचन और बहुवचन का रूप हम लोगों ने कल पढ़ा था। और उसके बाद उद्यानम के बारे में, विद्यालय के बगीचे के बारे में कुछ वाक्य थे और आज हम लोग उसी के आगे का शेष जो संवाद के रूप में लिखा हुआ है उसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि दो छात्र, एक छात्र और एक छात्रा जो है आपस में बातचीत कर रहे हैं, वो उसका परिचय पूछते हैं और अपना परिचय देते हैं और फिर पता चलता है कि वो इसी विद्यालय में पढ़ते हैं और वो दोनों मित्र बन जाते हैं। तो अब उसके आगे हम लोग आज इस कक्षा में पढ़ेंगे। तो सभी लोग अपनी Sanskrit की किताब निकाल लेंगे और उसमें चतुर्थः पाठः निकालेंगे और ध्यान से इसे पढ़ेंगे। और कल हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा था, ये पेज नंबर है 24। तो 24 का पहला संवाद जो लिखा था ऋचा और प्रणवः के नाम से, तो ये हम लोगों ने पूरा पढ़ा था, जिसमें ऋचा कहती है तव नाम किम। इसे हम लोग एक बार फिर से जो है समझेंगे और इसे देखेंगे कि इसमें कल क्या हम लोग पढ़े थे और फिर उसके आगे हम लोग बढ़ेंगे।
तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ऋचा क्या कहती है। और ऋचा कहती है कि तव नाम किम, तुम्हारा नाम क्या है। प्रणवः, प्रणव कहता है मम नाम प्रणवः, मेरा नाम प्रणव है। तव नाम किम, तुम्हारा नाम क्या है। ऋचा कहती है मम नाम ऋचा, मेरा नाम ऋचा है। त्वं कुत्र पठसि, त्वं कुत्र पठसि, तुम कहाँ पढ़ते हो। प्रणवः, अब प्रणव का नाम लिखा है यानी कि ये वाक्य प्रणव बोल रहा है। कहता है अहम अत्र एव पठामि, मैं यहीं पढ़ता हूँ। ऋचा, ऋचा कहती है अहम अपि, अहम मतलब मैं भी, मैं, अपि मतलब भी, मैं भी अत्र एव पठामि, यहीं पढ़ती हूँ। इदानीम आवाम मित्रे स्वः, इदानीम मतलब अब, आवाम मतलब हम दोनों, मित्रे स्वः मतलब मित्र हैं। तो इस तरह से उन दोनों का परिचय होता है। और अब हम लोग आगे का वाक्य देखेंगे, ये संवाद कौन बोल रहा है, किससे बोल रहा है, इसके बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला वाक्य सभी बच्चे देख रहे होंगे 24 पेज नंबर पे जो दूसरा चित्र बना है उसमें कुछ छात्राएं हैं और एक अध्यापिका है। अध्यापिका छात्रों से कुछ बोल रही है और छात्राएं उसका जवाब दे रही हैं। तो ये क्या बोल रहे हैं, ये यहाँ पे हम लोग संवाद के माध्यम से देखेंगे कि यहाँ क्या लिखा है। तो सबसे पहला वाक्य है यहाँ पर शिक्षिका। शिक्षिका एक वचन है और इसी के आगे अगर विसर्ग लग जाता तो ये बहुवचन हो जाता। जैसे कि यहाँ पर शिक्षिका, शिक्षिका शब्द जो है वो एक वचन है, एक वचन में शिक्षिका, और इसी को अगर हम विसर्ग लगा देते हैं तो ये बन जाएगा बहुवचन और बहुवचन का ये रूप बन जाएगा, यानी कि अनेक शिक्षिकाएं। अनेक ये बहुवचन अनेक के लिए प्रयोग होता है तो ये बहुवचन का रूप है, तो ये बहुवचन बन जाएगा और केवल विसर्ग लगाने से। तो विसर्ग नहीं लगा है तो वो एक वचन है और विसर्ग लगा है तो वो बहुवचन है। अनेक के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये पहचान है एक वचन और बहुवचन की। और अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि क्या आगे वाक्य लिखा है। शिक्षिका कहती है कि छात्राः, यहाँ संबोधन का निशान लगा है, आगे संबोधन का निशान है, हे छात्राओं।
छात्राः ये बहुवचन है और वो कहती है कि हे छात्राओं, यूयम किम कुरुत। यूयम मतलब तुम सब, यूयम का अर्थ है तुम सब। यहाँ पे यूयम यानी तुम सब, किम मतलब क्या, पहले भी बताया गया है, किम मतलब होता है क्या, और कुरुथ मतलब बहुवचन है, यहाँ पे कुरुथ का प्रयोग हुआ है क्या कर रही हो। यहाँ पे क्या कर रही हो, कुरुथ, कुरुथ मतलब कर रही हो, और किम मतलब क्या। तो तुम सब क्या कर रही हो। यहाँ कुरुथ जो है वो तुम सब के लिए प्रयोग किया गया है, बहुवचन का रूप है। और त्वम शब्द जो है मध्यम पुरुष एक वचन में आता है और ये मध्यम पुरुष का बहुवचन का रूप है। तो यहाँ पे करोषि कुरुथः कुरुथ शब्द बनता है, तो बहुवचन में कुरुथ का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। और अब हम लोग देखेंगे कि इस वाक्य का क्या अर्थ निकलता है। शिक्षिकाः, शिक्षिका कहती है हे छात्राओं, छात्राः, फिर यहाँ पे संबोधन का निशान है, तो ये संबोधन यानी कि बच्चों को बोल रही हैं। हे छात्राओं, यूयम किम कुरुत, यूयम मतलब तुम सब, किम मतलब क्या, कुरुत मतलब कर रही हो। तो यहाँ पर प्रश्नवाचक निशान भी लगा है, जिससे पता चल रहा है कि शिक्षिका पूछ रही है, तो तुम सब क्या कर रही हो। तो छात्राः, सभी छात्राएं, सभी छात्राएं उस, उनका उत्तर देती हैं, कहती हैं कि आचार्य, हे आचार्य। आचार्य शब्द जो है वो पुल्लिंग में बोलते हैं और स्त्रीलिंग में आचार्य बोलते हैं। जैसे शिक्षक पुल्लिंग में और शिक्षिका स्त्रीलिंग में, अध्यापक पुल्लिंग में और अध्यापिका स्त्रीलिंग में। तो यहाँ पे आचार्य, ये आचार्य शब्द से बना है, आचार्य यानी कि अध्यापिका। तो सभी छात्राएं कहती हैं कि हे आचार्य, वयम गच्छामः। वयम मतलब हम लोग, यहाँ पे वयम का अर्थ है हम लोग, और यहाँ पे गच्छामः, गच्छामः का अर्थ है जा रहे हैं। गच्छामः शब्द का प्रयोग गच्छामि, गच्छावः, गच्छामः, और वयम जो है वो उत्तम पुरुष का सर्वनाम शब्द है, अहम आवाम वयम। तो हम लोग वहाँ पे बहुत सारी छात्राएं हैं, इसीलिए उत्तम पुरुष बहुवचन का प्रयोग किया गया है, जिसमें वयम का अर्थ होता है हम लोग, और केवल हम अपने बारे में बात करेंगे तो अहम बोलेंगे। अहम मतलब मैं, और आवाम मतलब हम दोनों, द्विवचन में आवाम का प्रयोग होता है और बहुवचन में वयम का प्रयोग होता है। तो हम लोग है, ये बहुवचन है, तो इसीलिए यहाँ पे गच्छामः का प्रयोग हुआ है। गच्छामः मतलब जा रहे हैं, तो यहाँ पे गच्छामः का अर्थ हो गया जा रहे हैं। और अब हम लोग इस वाक्य को फिर से देखेंगे कि शिक्षिका जब पूछती है छात्राः यूयं किम कुरुत, हे छात्राओं तुम सब क्या कर रही हो, तो छात्राः सभी छात्राएं बोलती हैं हे आचार्य वयम गच्छामः, हम लोग जा रहे हैं। वयम मतलब हम लोग, गच्छामः मतलब जा रहे हैं। तो इस तरह से शिक्षिका के पूछे गए प्रश्न का सभी छात्राएं उत्तर देती हैं। तो इसमें सभी बच्चे देख रहे होंगे कि जब शिक्षिका पूछ रही है तो वो यूयम का प्रयोग कर रही है, मध्यम पुरुष बहुवचन का। त्वम मतलब तुम, युवाम मतलब तुम दोनों और यूयम मतलब तुम सब बहुवचन में। तो यहाँ पे यूयम मतलब तुम सब क्या कर रही हो। तो जब हम जवाब देंगे तो हम कहेंगे हम सब। शिक्षिका पूछेगी तुम सब, और हम लोग जब उत्तर देंगे तो बोलेंगे हम सब, वयम। वयम मतलब हम सब। और केवल अगर हम उत्तर देंगे अकेले तो अहम का प्रयोग करेंगे एक वचन में। एक वचन में अहम का प्रयोग होगा, द्विवचन में आवाम का प्रयोग होगा और बहुवचन में वयम का प्रयोग होगा। वयम मतलब हम लोग। तो इस तरह से सभी छात्राएं उत्तर देती हैं कि हे आचार्य, आचार्य वयम गच्छामः, हम लोग जा रहे हैं। अब वो दूसरा, उसके आगे वो शिक्षिका क्या पूछती है, ये यहाँ पे लिखा है। शिक्षिका कहती है यूयम कुत्र गच्छत, तुम सब। यूयम का प्रयोग फिर से आया है, यूयम मतलब तुम सब। यूयम ये बहुवचन है और तुम सब के लिए इसका प्रयोग किया गया है। त्वम एक वचन होता है, युवाम द्विवचन होता है और यूयम बहुवचन होता है। तो तुम के लिए जो है त्वम का प्रयोग करते हैं एक वचन में। तो अब जो है वो यूयम कुत्र गच्छत, जब शिक्षिका पूछती है कि तुम सब कुत्र मतलब कहाँ, ये पहले भी शब्द आया है कुत्र, कुत्र मतलब कहाँ, तो कहाँ जो है इसका अर्थ है, कुत्र का अर्थ है कहाँ। तो इस तरह से शिक्षिका पूछती है कि यूयम कुत्र गच्छत, तुम सब कहाँ जा रही हो।
छात्राः, सभी छात्राएं कहती हैं कि वयम सभागारम गच्छामः। अब फिर से यहाँ पे वयम और गच्छामः शब्द आया है। वयम मतलब हम लोग, गच्छामः मतलब जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं ये वो लोग बताते हैं। कुत्र का जवाब वो लोग देते हैं कि कहाँ जा रहे हैं। तो वयम सभागारम गच्छामः, सभागार जहाँ पर कि लोग इकट्ठे होते हैं, बच्चे इकट्ठे होते हैं, कोई भी कार्यक्रम हुआ या कोई भी चीज़ की जानकारी देनी है तो वो सभागार उसे कहते हैं, सभागारम गच्छामः। और जहाँ पे प्रार्थना भी की जाती है उसे भी सभागार कहते हैं। तो वयम सभागारम गच्छामः। तो यहाँ पे ये सभी छात्राएं कहती हैं कि वयम सभागारम गच्छामः, हम लोग सभागार जा रहे हैं, अर्थात वहाँ पे जहाँ की सब एक जगह इकट्ठे होते हैं सभी छात्र। शिक्षिका कहती है कि युष्माकम पुस्तकानि कुत्र सन्ति। युष्माकम, युष्, युष्माकम मतलब तुम लोग का, तुम सबका। यहाँ पे युष्माकम का अर्थ लिखेंगे हम यहाँ पे, युष्माकम मतलब तुम सबका, तुम्हारा, ठीक है, तुम्हारा यानी तुम सबका पुस्तक कहाँ है। तो इस तरह से हम लोग जो शिक्षिका पूछती है वो क्या पूछती है ये इस वाक्य में देखेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि युष्माकम पुस्तकानि कुत्र सन्ति। युष्माकम मतलब तुम लोगों का, युष्माकम तुम लोगों का, यहाँ पर अर्थ लिखेंगे युष्माकम, युष्माकम मतलब तुम लोग का, तुम लोगों का, यानी कि जितनी भी वहाँ पे छात्राएं हैं तुम लोगों का। यहाँ पे पुस्तक है तो यहाँ पे हम लोग की का प्रयोग करेंगे क्योंकि तुम लोगों की पुस्तक, पुस्तकें, तुम लोगों की, का, की या के का प्रयोग किया जाता है। तुम लोगों की पुस्तक के साथ ये वाक्य आया है तो यहाँ पे हम की कर दिए हैं, और वैसे तुम लोगों का या तुम लोगों की इस अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। तो युष्माकं पुस्तकानि कुत्र सन्ति, सन्ति शब्द का प्रयोग पहले भी हम लोग कर चुके हैं। है के लिए जो बहुवचन में सन्ति का प्रयोग करते हैं, एक वचन में अस्ति का प्रयोग करते हैं, द्विवचन में अस्तः का प्रयोग करते हैं और बहुवचन में सन्ति का प्रयोग करते हैं। तो ये फिर से हम एक बार यहाँ पे बता रहे हैं कि अस्ति मतलब है, ताकि ये सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि ये ऐसे शब्द हैं जो हमेशा प्रयोग में आते हैं। तो ये पहले भी पाठ में आया था और इसमें भी है, तो इसे फिर से जानना ज़रूरी है। अस्तः द्विवचन में आता है, हैं के लिए, दो के लिए आता है, और संति का प्रयोग बहुवचन में होता है हैं के लिए, यानी कि अनेक के लिए। अनेक जब होता है तो उसके लिए संति का प्रयोग करते हैं, और ये दो के लिए प्रयोग होता है और ये एक के लिए, एक वचन में इसका प्रयोग होता है। तो इस तरह से अस्ति अस्तः संति, इसे बार बार बोलकर याद भी कर लेना चाहिए और इसका अर्थ समझ भी लेना चाहिए। तो अब हम लोग देखेंगे युष्माकम का अर्थ है तुम लोगों की। शिक्षिका पूछती है कि युष्माकम पुस्तकानि कुत्र सन्ति, तुम्हारी पुस्तकें कहाँ हैं। संति का मतलब है, कुत्र मतलब कहाँ और संति मतलब हैं। तो यहाँ पर इसका प्रयोग संति का बहुवचन का प्रयोग किया गया है, क्योंकि बहुत सारी छात्राएं हैं। तो ये जो है तीनों का अर्थ हमें इससे समझ में आ जाता है कि हमें यहाँ पे संति का प्रयोग क्यों करना है और यहाँ पे इसका क्या अर्थ है। तो युष्माकम पुस्तकानि कुत्र सन्ति, तुम्हारी पुस्तकें। देखो पुस्तकम शब्द जो है वो एक वचन है, पुस्तकें द्विवचन है, पुस्तकानि बहुवचन है। तो नपुंसकलिंग के शब्दों को अच्छे से याद कर लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए। पत्रम पत्रे पत्राणि, पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि, वस्त्रम वस्त्रे वस्त्राणि। तो इस तरह से इनको आ, समझ के याद करना चाहिए। और इसमें पूछा गया है कि तुम्हारी, तुम लोगों की पुस्तकें कहाँ हैं। छात्राः, अब छात्राः वाले वाक्य पे ध्यान देंगे। सभी छात्राएं कहती हैं कि अस्माकं पुस्तकानि अत्र सन्ति। अस्माकं मतलब हमारी, यहाँ पे अस्माकं का शब्द का प्रयोग हुआ है, अस्माकं यानी कि हमारी। तो यहाँ पर हमारी शब्द का प्रयोग हुआ है अस्माकं, और अस्माकं शब्द का प्रयोग ये तीसरे चित्र में भी आया था पहले पेज पे जहाँ पाठ का नाम लिखा हुआ है, और वहाँ पे एतद अस्माकं विद्यालयस्य इस वाक्य का प्रयोग किया गया है कि यह हमारा विद्यालय है। तो अस्माकं शब्द हम लोग वहाँ भी पढ़े थे, तो यहाँ पे फिर से उसका प्रयोग हुआ है अस्माकं। अस्माकं पुस्तकानि अत्र सन्ति, हमारी पुस्तकें। अस्माकं पुस्तकानि, पुस्तकानि पुस्तकें हो गई, और अत्र मतलब यहाँ, अत्र का अर्थ है यहाँ। हमारी पुस्तकें यहाँ सन्ति मतलब हैं। अस्माकं पुस्तकानि अत्र सन्ति, हमारी पुस्तकें यहाँ हैं। वो अपनी पुस्तकों को दिखाती हैं सभी छात्राएं और कहती हैं कि हमारी पुस्तकें यहाँ हैं। तो इस तरह से ये संवाद पूरा होता है एक शिक्षिका अर्थात अध्यापिका और कुछ लड़कियों के बीच में, कुछ छात्राओं के बीच में। तो ये दोनों में बातचीत होती है छात्राओं और शिक्षिका के बीच में, और उसे बहुत ही सुंदर ढंग से यहाँ पर लिखा गया है कि जब कुछ छात्राएं जा रही हैं तो शिक्षिका पूछती है कि छात्राः यूयं किम कुरुत, तुम सब क्या कर रही हो? तो सभी छात्राएं उत्तर देती हैं कि आचार्य वयम गच्छामः, हे आचार्य हम लोग जा रहे हैं। शिक्षिका पूछती है यु यूयं कुत्र गच्छत, तुम सब कहाँ जा रही हो? तो सभी छात्राएं उत्तर देती हैं कि वयम सभागारम गच्छामः, हम लोग सभागार जा रहे हैं। असेंबली में भी जो असेंबली जहाँ होती है उसे भी सभागार कहते हैं। शिक्षिका कहती है कि युष्माकं पुस्तकानि कुत्र सन्ति, तुम्हारी पुस्तकें कहाँ हैं? तो सभी छात्राएं उत्तर देती हैं कि अस्माकं पुस्तकानि अत्र सन्ति, हमारी पुस्तकें यहाँ हैं। अब इसी तरह हम लोग तीसरा संवाद देखेंगे जो एक शिक्षक और दो छात्र के बीच में है। जैसा कि चित्र में बना हुआ है, सभी बच्चे देखेंगे चित्र में कि यहाँ पे एक शिक्षक खड़े हैं और साथ में दो छात्र हैं। तो ये लोग क्या बात करते हैं, ये इनका संवाद कैसे होता है, ये हम लोग इन वाक्यों के माध्यम से पढ़ेंगे। तो यहाँ पे पहला वाक्य लिखा है शिक्षकः, शिक्षक कहता है कि छात्रौ, हे छात्रों, दो छात्र हैं छात्रौ, इसमें एक वचन में जो है प्रयोग होगा छात्रः, यहाँ पे हम लिखते हैं एक वचन में छात्रः, द्विवचन में छात्रौ और बहुवचन में छात्रा। तो ये जो है प्रयोग होता है एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। तो ये तीनों प्रयोग जो है वो वचन में अलग-अलग होता है। शिक्षकः छात्रौ, उसके बाद संबोधन का निशान है। हे छात्रों, वो दोनों छात्रों को कहता है कि हे छात्रों, युवाम किम कुरुथः। युवाम, यहाँ पे युवाम शब्द का प्रयोग हुआ है। युवाम का अर्थ होता है तुम दोनों।
युवाम का अर्थ है तुम दोनों, तुम दोनों किम कुरुथः। किम का अर्थ होता है क्या, ये तो पहले भी बताया गया है, और कुरुथः शब्द आया है, इससे पहले कुरुथ आया था। यहाँ पे कुरुथः मतलब कर रहे हो, कर रहे हो। तो यहाँ पे वो शिक्षक पूछते हैं कि छात्रों युवाम किम कुरुथः। सभी बच्चे ध्यान देंगे कि ऊपर जो शिक्षिका पूछी थी कि यूयम किम कुरुथ, वहाँ पे बहुवचन का प्रयोग था, इसीलिए इसके आगे यहाँ जो विसर्ग लगा हुआ है ये उसमें नहीं लगा था। बहुवचन में केवल कुरुथ होता है और द्विवचन में कुरुथा हो गया है। तो युवाम अर्थात तुम दोनों, किम मतलब क्या और कुरुथः मतलब कर रहे हो। तो युवाम किम कुरुथः, तुम दोनों क्या कर रहे हो। तो इसमें ये बहुत अच्छे से समझना होगा कि सर्वनाम शब्द का प्रयोग जो है वो सह तौ ते प्रथम पुरुष में होता है और मध्यम पुरुष में त्वम युवाम यूयम और उत्तम पुरुष में अहम आवाम वयम होता है। और एक वचन एक के लिए, द्विवचन दो के लिए और बहुवचन अनेक के लिए होता है। तो इस तरह से वचन के अनुसार अलग-अलग शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो अब यहाँ पर युवाम का प्रयोग है तुम दोनों। अगर यहाँ पर एक ही छात्र होता तो शिक्षक पूछता कि त्वम किम करोषि, यहाँ पे करोषि शब्द आता एक वचन का कि तुम क्या कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे दो छात्र हैं, इसीलिए युवाम के साथ कुरुथः का प्रयोग किया गया है। करोषि कुरुथः कुरुत, ये तीनों वचन में मध्यम पुरुष का जो है वो धातु रूप है। तो जब शिक्षक पूछते हैं कि तुम दोनों क्या कर रहे हो, तो छात्रौ, दोनों छात्र कहते हैं कि आचार्य आवाम श्लोकम गायावह। आवाम मतलब हम दोनों, आवाम का अर्थ है आवाम यानी कि हम दोनों। दोनों छात्र कहते हैं कि हम दोनों आवाम श्लोकम, श्लोक शब्द सभी जानते हैं, हिंदी में जो गीत के रूप में या पद्य के रूप में लिखा जाता है उसे श्लोक कहते हैं। और श्लोकम यानी श्लोक को यहाँ पे द्वितीय विभक्ति कर्म कारक का प्रयोग है श्लोकम। और गायावह, गायावह मतलब गा रहे हैं, यहाँ पे जो है वो गायावह शब्द का प्रयोग हुआ है। गायावह मतलब गा रहे हैं, गायावह।
गायावह गा रहे हैं। क्या गा रहे हैं? श्लोक गा रहे हैं। तो वो दोनों छात्र शिक्षक को बताते हैं कि वे दोनों श्लोक गा रहे हैं। शिक्षक, अब शिक्षक कहता है कि शोभनम, शोभनम मतलब अच्छा, बहुत अच्छा। किम युवाम श्लोकम न लिखता। किम युवाम, किम मतलब क्या और युवाम मतलब तुम दोनों, तुम दोनों श्लोकम श्लोक न लिखथः, यहाँ पे कुरुथः कर रहे हो और लिखतः मतलब लिख रहे हो। तो यहाँ पे प्रयोग हुआ है लिखतः। क्या तुम दोनों श्लोक नहीं लिख रहे हो? न लिखतः। सभी बच्चे इस वाक्य पर ध्यान देंगे कि शिक्षक उन बच्चों को क्या कहता है। शोभनम मतलब गुड के लिए शोभनम का प्रयोग करते हैं, अति शोभनम वेरी गुड, तो शोभनम मतलब अच्छा। किम युवाम श्लोकम न लिखतः, किम युवाम क्या तुम दोनों, युवाम का अर्थ है तुम दोनों, क्या तुम दोनों श्लोकम, श्लोकम मतलब श्लोक, न लिखतः नहीं लिख रहे हो, तो लिखतः का अर्थ हो गया लिख रहे हो और न लिखतः का अर्थ हो जाएगा नहीं लिख रहे हो। तो न लग जाने से वो शब्द जो है वो नहीं के अर्थ में हो जाता है। तो लिखता का अर्थ हो गया लिख रहे हो और न लिखता का अर्थ हो गया नहीं लिख रहे हो। तो इस तरह से न लगने से वो अर्थ जो है नहीं के अर्थ में आ जाता है। छात्रौ, दोनों छात्र कहते हैं कि आवाम लिखावह, आवाम मतलब यहाँ पे आवाम शब्द आया है, हम दोनों, युवाम तुम दोनों, आवाम हम दोनों। तो वो कहता है कि आवाम हम दोनों, लिखावह, लिखावह मतलब लिख रहे हैं, पठावह पढ़ रहे हैं, गायावह गा रहे हैं, चित्राणि अपि, चित्राणि शब्द बहुवचन का है, एक वचन में होता है चित्रम और द्विवचन में होता है चित्रे और बहुवचन में होता है चित्राणि। तो इस तरह से चित्रम चित्रे चित्राणि, ये एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में रूप बनता है। तो वो दोनों छात्र कहते हैं कि आवाम लिखावह, हम लोग लिख रहे हैं, और पठावह पढ़ रहे हैं, गायावह गा रहे हैं, और चित्राणि अपि रचयावह और चित्र भी बना रहे हैं। यहाँ पे गायावह रचयावह का अर्थ होता है बना रहे हैं।
तो यहाँ पे लिखावह, गायावह, ये बहुत सारे शब्द आए हैं जिनका कि ये सभी धातु रूप हैं और इनका यहाँ पर प्रयोग दिखाया गया है उत्तम पुरुष द्विवचन में। तो उत्तम पुरुष द्विवचन में लिखावह, गायावह, पठावह और चित्राणि रचयावह। तो रचयावह का अर्थ है यहाँ पे बना रहे हैं। रचयावह, रचयावह का अर्थ हो गया बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? चित्र बना रहे हैं। चित्राणि, चित्राणि मतलब बहुत से चित्र। तो दो लोग चित्र बना रहे हैं, तो रचयावह ये द्विवचन का रूप है। रचयामि, रचयावह, रचयामः। अगर केवल मैं चित्र बनाता तो अहम रचयामि हो जाता, और यहाँ दो लोग बना रहे हैं तो रचयावह का प्रयोग है द्विवचन का, और बहुत से लोग बनाते तो रचयामः हो जाता। तो यहाँ पे रचयावह का प्रयोग किया गया है। शिक्षक, अब शिक्षक कहता है कि बहुशोभनम। बहुशोभनम मतलब बहुत अच्छा, यानी कि तुम लोग इतना सारा काम कर रहे हो, लिख भी रहे हो, पढ़ भी रहे हो, गा भी रहे हो, गायावह, गा भी रहे हो, चित्राणि अपि रचयावह, और चित्र भी रच रहे हो। तो इस तरह से यहाँ पे शिक्षक बहुत प्रसन्न होते हैं छात्रों के, दोनों छात्रों के कार्य को देखकर, और कहते हैं कि बहुशोभनम यानी कि बहुत अच्छा। तो इस तरह से इस पाठ में ये तीन संवाद लिखा गया है, संवाद के रूप में इसे लिखा गया है, और इसमें ऋचा और प्रणव इन दोनों का संवाद है। एक जगह शिक्षिका और छात्राओं का संवाद है और एक जगह शिक्षक और दो छात्रों का संवाद है। तो इसमें हम लोग बहुत सारे शब्दों का प्रयोग देखे हैं और इसके लिए लट लकार वर्तमान काल के रूप को समझना बहुत आवश्यक है। तो इसको हम लोग इसके माध्यम से हम लोग कुरुथ यानी क्री धातु का, क्री मतलब करना होता है, क्री धातु का रूप, और उसके बाद फिर गम धातु का रूप गच्छामः। गम का अर्थ होता है जाना। जो करोति यहाँ पे कुरुथा और कुरुथ शब्द बना है, उसमें क्री मूल शब्द है और क्री का अर्थ होता है करना, और गम से गच्छति बनता है और गम का अर्थ होता है जाना।
और पठ से पढ़ना बनता है, पठती पठता पठंती, तो यहाँ पे पढ़ना शब्द होता है। तो इसी तरह से और भी शब्द बनते हैं। तो इसमें हम लोगों ने ये देखा कि किस तरह से एक वचन, द्विवचन और बहुवचन का संवाद में प्रयोग किया गया है। तो इसके लिए धातु रूप के लिए आपकी पुस्तक में पीछे व्याकरण में दिया हुआ है, उसमें से कोई एक लट लकार का रूप याद कर सकते हैं और सर्वनाम शब्द को समझना है। पहले पाठ में पुल्लिंग था सह तौ ते, और उसके बाद फिर त्वम युवाम यूयम और अहम आवाम वयम। तो त्वम का प्रयोग हम लोगों ने यहाँ पे पहले संवाद में सीखा, जिसमें कि ऋचा पूछती है कि मम, बताती है कि मम नाम ऋचा त्वम कुत्र, यहाँ पे मम नाम ऋचा, मेरा नाम ऋचा है, त्वम कुत्र पठसी, तुम कहाँ पढ़ते हो। यहाँ पठसी का प्रयोग हुआ है और त्वम मतलब तुम, वो एक वचन हो गया। और यहाँ पे तीसरे वाले चित्र में युवाम का प्रयोग हुआ है, तुम दोनों, और बीच वाले संवाद में यूयम का प्रयोग हुआ है, तुम सब। तो एक वचन में क्या बना, त्वम, और द्विवचन में बना युवाम, और बहुवचन में बना यूयम। तो इस तरह से उसके साथ अलग-अलग क्रिया का भी प्रयोग किया गया है। तो आज के इस कक्षा में हम लोग यहाँ तक पढ़े। ये पाठ, इस पाठ में आए कठिन शब्द और व्याकरण की दृष्टि से भी हम लोगों ने उसको समझा, और यहाँ संवाद के रूप में हम लोगों ने कई वाक्य देखे कि किस तरह से बातचीत होती है और उसका उत्तर पूछना, बताना, ये वार्तालाप किस तरह से किया जाता है। तो आज हम लोग ये पाठ पूरी तरह से पढ़ लिए हैं और अगले वीडियो में हम लोग शब्द, शब्दार्थ और इसके अभ्यास के प्रश्नों को समझेंगे, शुद्ध उच्चारण वाले शब्दों का, शब्दों का शुद्ध उच्चारण करेंगे और बाकी प्रश्न जो इसमें दिए गए हैं उसे समझेंगे। तो इसी के साथ ये कक्षा यहाँ पे समाप्त होती है। धन्यवाद।